हम नहीं बोलेगी बाद जल्डा रहा है हर सो बार रात आठ मजे सवारों के दिर्ट से किरेया को चाहिए जबाब को देखे हमारे साथ मोदालाइफ पर हम नहीं बोलेगी बाद दो वर्ष पूर अंतराश्टी हिंदू परिश्रत वह राश्टी बजंग दल को प्रभीरण भाई तगोडिया ने गठन किया था जिसको दो वर्ष पूरे होने पर पतेपुर जिले के दुर्गा मंदिर में कारे कर्टा समयलों का आयुजन किया गया समयलन में हिंदू एकता पर जोड देते हुए हिंदू को एकमंज पर लाने के साथ साथ गाओं गाओं जाकर लोगों को संगठन में जोड़ने की बात की गई वहीं अंतराष्ट हिंदु परिसत के जिला महमंत्री श्यां मोहंतिवारी ने कहा कि वर्तमार्मी केंडर्व प्रदेश की शरकार भगवान राम के नाम पर हिंदु को एक संगठन विरोध करता है साथ कहा कि आचीन पाकिस्तान वर नेपाल जैसे देश भारत को धंकी देते हैं या सब देश के प्रदानमंत्री की कार देश में इन्होंने देश की हिंदु को जाती वी बाटने का काम किया है प्रवादी नहीं फेलाएंगे सब को एक जूट करेंगे सभी भाई अपने हैं और जो भी समाय उनसे दूर हो रहा है उनको भाबा राम देओ वी बीजेपी प्रोड़क्ट हो जी उन्होंने जो कहा है दवा हमने बना लिए कुरोना इस या मानते हैं उनको सही बोल लाए है अब उनका कहिना है तो उनकी हिसाफ सही हो लेकिन हमारे सब रही सही नहीं है अगर सही होता तो यहाँ पर सबको ठीक हो जाओ जाओ यहां लोग इस तरह ना हो गए क्या मेरा मीतकुमार मैं राष्टी बजरंग दल और अन्यान संगठन जिसके अंतर गत राष्टी चात्र परिशत राष्ट्री महिला परिशत राष्ट्री मजदूर परिशत हिंदू हेल्प लाइन ऐसे तमाम तरह के कारे संगठन के मात्यम से पिछले दूबर्स में नेरंतर किये जा हुआ जो वर्तमान परिश्थिती में सरकार संपूर्ण राष्थ्र ने एक मत्से पूर्ण उसी देश नेपाल हो गया चाइना हो गया पाकिस्तान हो गया इस प्रकार के देश भी भारत में टिपड़ी करने में किसी भी प्रकार का भय उत्पन नहीं करते हैं तो कथनी और करणी में भेद को देखते हुए माननिय प्रमीर भाई तोगडिया ने राष्ट को एक सक्षम संगठन देने के लीए राष्ट में हिंदू संब्रद्रिट, हिंदू संस्क्रति और हिंदू सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस प्रकार के संगठन का निर्मान किया ताकि यदि कोई हिंदूवादी संगठन राम को प्रोड़क्ट समझे और हिंदुत को अपनी दुकान का मसाला समझ कर अपनी सत्ता हासिल करता है तो उसको नियंत्रित करने के लिए एक हिंदू, ऐसा मजबूत हिंदू संगठन होना चाहिए, ऐसा सामाजिक संगठन हो जा चाहिए, जो कम से कम उन्हें हमारे बातों पे नियंत्रित किया जा सके, उनसे वो कराया जा सके जो हम कराना चाहते हैं, वर्तमान सरकार, जबकि मैं किसी सरकार का विरोध करने के पक्ष में नहीं हो किन्तु समाज को देखते हुए उनके विशे को देखते हुए आज सिच्छा में, चिकित्सा में, स्वास्थ में, रोजगार में व्यापार नीती में, विदेश नीती में यहां तक जितने भी सामाजिक राष्टिक धार्मिक मुद्डे है। पूर्ण रूप से वहिस्कार करता है और सरकारों से यह मांग करता है कि सट्टाय आती है जाती है परमपराय कभी किसी भी धर्म की भिगटित या विनष्ट नहीं करनी चाहिए अता कुछ सुरच्छा उपकरणों के साथ यह कावर यात्रा अबाद रूप से नियंतर चलती रहे ताकि श्यू भक्तों में आक्रोश नहीं संगठन काफी है असे लोगों कैसर में अटे किसी ना किसी राजनेतिक संगठन का आज जो कि दिख रहा है वर्तमान इसपष्ट रूप से नहीं कहा जा सकता लेकिन यहां निश्चित हो चुका है कि किसी ना किसी राजनेतिक संगठन के लिए ही प्रतेक हिंदू आजी संगठन कार करता है और इस समय वर्तवान में हमारा जो संगठने विशुद्ध हिंदू आजी संगठने जिसे किसी राजनीच से कोई लेना देना हमारा संगटन पिछले दो वर्सों में अखिल भारती इस्तर पर 122 देशों में लगभग निर्मित हो चुका प्रतेक ब्लाक इस्तर पर प्रतेक ग्राम समीट पर हम लोग ग्राम समीट का निर्माड कर रहे हैं लगभग लगभग हम प्रतेक 6 विधान सबाव में सभी में नफरत की राजनीत विद्वेश की राजनीत समाथ से खत्म होनी चाहिए यह संकल्प ले के फतेपुर की धरती में मैं श्याम मुहंतिवारी जिला महमंत्री अंतराष्ट्री हिंदू पश्चत राष्ट्री मदरंग दल यह संकल्प लेता हूं कि मेरे जन्पद में कोई भी संगठन चाहिए इंदू बादी हो मुस्लिम बादी हो किसी भी संगठन को वैं मनस्व नहीं घोल सकता ना मैं उसको घोले दूंगा हम नहीं बोले की बाद चल्द आ रहा है हर सो बार रात आठ बजी सवालों के फिर सेखेरे आपको चाहिए जबाब तो देखे हमारे साथ को दलाई पर हम नहीं बोले की बाद